एक औरत का रेप हो जाता है और यह जो रेपिस्ट है इसके आसपास ही है इस रेपिस्ट से रीवेंच लेने की ये कहानी है आज की मुवी एल ये एक रीवेंच ट्रिलर है इस मुवी में हमारे क्यारेक्टरस बहुत ज़ादा फॉल्टी है अगर आपको कुछ गलत लगे तो म मुवी के लास्ट में आपको सब कुछ में समझाने वाला हो मुवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कि मिशल का रेप हो चुका है रेपिस्ट उसके घर से जहा रहा होता है इसके बाद उठती है और उसका घर तैसने सो चुका होता है तो इसे साफ करती है बात लेती है और उसके door change करने के लिए आदमी को बुलवाती है रात में उसका बेटा उसे मिलने के लिए आता है इसल के face पर एक छोट होती है तो उसका बेटा उसे पूछता है कि ये तुम्हें कैसे लगी ये बहान बाना देती है इसका बेटा विंसन अब फादर बनने वाला है अपने बेटी की फुल रिस्पोंसिबिलिटी ये लेने वाला है और उसके गल्फरेंड के साथ है रहने वाला है विंसन जो है ये कुछ भी काम नहीं करता था ये अज़ टोटल लुजर टाइप क्यारेक्टर हमें दिखाये काया है पर जब से इसे पता चला है कि इसे बेटा होने वाला है तो अब रिस्पोंसिबिलिटी लेने लग गया है माइड़नास जैसी जगा पर ये अब काम कर रहा है विंसर मिशेल को कहता है कि अब वो नए घर में मूविन करने वाला है इसके पास इतने सारे पैसे नहीं है तो मिशेल कहती है कि मैं तुम्हे सपोर्ट कर सकती हो ये इसे तीन-चार महने का रेंड देने वाले होती है Winston की girlfriend Michelle को पसंद नहीं है उसे लगता है कि वो उसके साथ सिर्फ पैसो के लिए है इसके बाद इसका सन चला जाता है रात में अपने साथ एक hammer रखती है और उसके साथ इस होती है अब next day Michelle जॉब पर भी जाती है वीडियो गेम्स डेवलप करने की उसके एक agency होती है Michelle ने अपनी friend के साथ ही established की थी Michelle जब game review कर रही होती है तब उसमें जो scenes है यो violent हो है पर इसे वो realistic नहीं लगते है यह बहुत ही professionally अपना काम कर रही होती है यहाँ पर इसका एक employee होता है जो उसे कहते है कि तुम गलत कह रही हो यह game खेलने लायक ही नहीं है हम एक console पर ध्यान देना चाहिए इन सब चीजों में अगर हम लग गए तो game बहुत postpone हो सकता है Michelle उसे कहती है कि तुम मेरे लिए काम करते हो मैं तुम्हारे लिए नहीं करती हम already schedule से behind है वो जो मैं कह रही हो यह हो जाना चाहिए इसके बाद Michelle डॉक्टर के पास आजाती है सब टेस्ट होगरा करवा लेती है Michelle जब रेस्टॉर्म में होती है तब वहाँ एक औरत आती है और उसका सब खाना उस पर गिरा देती है यह वो deliberately करती है यह Michelle को कहती है कि तुम monster की daughter हो यह hacker हो चली जाती है Michelle के जो father है यह jail में है और यह cute jail में गए थे यह जैसे movie progress होगी विसे में पता चलता जाएगा इसके बाद हमें दीखता है कि Michelle उसकी mother से मिलने आती है इसकी mother का एक young boyfriend होता है Michelle को अपनी mother की boyfriend अच्छे नहीं लगते Michelle की mother को इस सब से कुछ ज़्यादा फरक नहीं पड़ता Michelle अपनी mother को उसके जो monthly expenses वेगरा होते है यह सब देने के लिए वहाँ आई होती है Michelle की mother Michelle से यह दिये कि तुम्हें जाकर तुम्हारे फादर से मिलना चाहिए फादर जेन में जाने के बाद Michelle कभी भी उनसे नहीं मिली है और वो मिलना भी नहीं चाहती यह जब घर आती है तो इसके neighbor Christmas के लिए घर वेगर ready कर रहे होते है यह उसे party के लिए भी invite करते है घर पर locksmith आया होता है और door के locks वेगरा हो change कर रहा होता है पीछे का दर्वाजा जाम होता है इसी वज़े से वो रेपिस्ट अंदर आ सका था अब यह incident याद करने लग जाती है थोड़ी देर में उसकी phone पर message आता है इसमें लिखा होता है कि इसकी ज़ादा है पर फिर भी यह बहुत ही सही है यह message उसकी रेपिस्ट का होता है अब Michelle बाहर निकल थी है और paper spray और एक बड़ी सी axe लेकर आती है अगर उसके साथ फिर से यह हुआ तो आपने आपको defend करना चाती है रात में Michelle अपने एकस husband अपनी friend और उसके husband इन सब के साथ dinner करने वाली होती है जब वो पार्क करी होती है तो अपनी husband की गाड़ी को ठोक देती है इसके husband ने उसे मारा था इसी वज़े से इन तोनों का divorce हो चुका था जब Michelle की friend वेगरा वहाँ आ जाते है तब उसके साथ क्या हुआ था यह सब उने बता देती है यह सब उसके लिए concern होते है यह बुछते है कि क्या तुमने पुलिस को बुलाया था यह कहती है कि नहीं मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी है ही इस पर जादा कुछ सोचना नहीं चाहती यह उसे बता देती है Michelle और उसका husband जब अकिले होते है तब Michelle का husband पुछता है कि क्या तुम पुलिस को नहीं बुलाना चाहती क्योंकि तुम उनसे कुछ डील नहीं करना चाहती Michelle कहती है कि बचपन से मैं पुलिस और जनरलिस्ट इनसे ही बात करती है रही हूँ अब इनसे इसे कुछ भी लेना देना नहीं चाही होता इसके फादर का जो केस है बहुत ही हाई प्रोफाइल केस था अगर इसके साथ जो हुआ है इस जनरलिस्ट वगरा सब लोगों को पता चल गया तो फिर से इसकी लाइफ डिस्टब हो सकती है Michelle के हस्बन को भी एक वीडियो गेम की आइडिया होती है वोसपर वो गेम बनाना चाहता है Michelle कहती है कि तुम्हारा जो आइडिया है ही इन्वेस्टर्स के लिए कुछ आइडियल नहीं है इस पर वो गेम नहीं मना सकते इसके बाद नेक्स दिन Michelle अपने सन के साथ अपार्मेंट देख रही होती है यह उसे रेंड के लिए सपोर्ट करने वाली होती है तो यह देखने के लिए वो आई हुई होती है Michelle के बेटे की यानि Vincent की गर्ल्ट्रेंट जो अपार्मेंट Michelle उसे लेकर देने वाली होती है यह वो नहीं देखती है वो एक expensive अपार्मेंट देखती है इस पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है इसके बाद नेकसिन में हमें दिखता है कि Michelle जब अपने जॉब पर आती है तो उसकी फ्रेंड का हजबन वहाँ आया हो होता है इन दोनों का अफ़ेर चल रहा होता है रात में Michelle जब अपने ओफिस में अकेली होती है तब उसके मोबाल और मैसेज आता है इसमें लिखा होता है कि तुम्हारा शर्ट मुझे बहुत ही पसना आया है इसका मतलब है जो रहे पिस्ट है यो उसके आस पास ही है ओफिस में एक फोटोग्राफर होता है जो हमेशा वाइलन इमेजेस वे गिनाल ले देता है ये वही होता है जिससे मिशेल की नहीं बनती मिशेल अब इस पर शक करने लग जाती है नेक्स दिन मिशेल अपनी मदर से मिलती है उसकी मदर उसे समझा रहे होती है कि तुम्हारे फादर कोई मॉंस्टर नहीं है वो भी इंसान ही है तुम एकी direction से इस situation को नहीं देख सकती वो अब बुड़े हो चुके है लोग कवे भी उन्हें जेल से बाहर नहीं आने देगा तुम्हें उनसे जाक कर मिलकर आना चाहिए मिशल इस चीज पर बात नहीं करना चाहती है मिशल जब घर पर होती है तो वो incident फिर से imagine कर रही होती है imagine कर रही होती है कि उसके हाथ में कुछ था और उसने rapist को मार दिया था यह सिर्फ imagine करना भी उससे बहुत अच्छा लगता है मिशल जब डिवी लगा दिये तो उसके फादर ने जो किया था इसके ही news चल रही होती है हमें पूरे neighborhood में violence हुआ था यह TV पर दिखाई जाता है वह आपर मिशल भी थी मिशल को नीचे गाड़ी की आवाज सुना देती है मिशल जब देखने के लिए जाती है तो वियाइकल उसे suspicious लगता है यह उसे rapist का ही लगता है वो अपनी axe लेती है और इस गाड़ी के पास जाकर उसका शीशा फोर देती है अंदर जो आदमी होता है इसके आगपर वो प्रिपरस पे लगा देती है इसके बाद इससे पता चलता है कि इसका यह एक सस्बंड था इसका एक सस्बंड उसे कहता है कि तुम बोल रही थी कि वो तुमारा पीछा कर रहा है तुम पुलिस प्रोटेक्शन में नहीं चाहती है तो मैं तुम्हें हेल्प करने के लिए आया था वो अलग गाड़ी में आया था इसलिए मिशल उसे पहचान नहीं पाई इसका एक सस्बंड उसे कहता है कि उसकी गल्फरेंड की एक कार है मिशल उसकी गल्फरेंड में अब इंटरस्टेड हो जाती है उसे वो मिलना चाहती है पर उसका एक सस्बंड इसे एक करने नहीं देगा नेक्स दिन मिशल अपने काम पर जब होती है तो उसकी गेम की एक क्लिप उसे आती है इस clip में उसका face लगाय हुआ होता है और उसका monster उसे rape कर रहा है यह समें दिखाय जाता है यह clip उसके पूरे office में चली जाती है मिशल की friend उसका हाल पुछने के लिए आती है मिशल कहती है कि यह पहली बार नहीं हुआ है यह rapist मुझे बहुत सारी चीज़े बेज रहा है इसकी friend उसे कहती है तो मैं पुलिस के बास जाना चाहिए मिशल कहती है कि पुलिस ने जनरलिस्ट ने मेरी पूरी life बरबात कर दी थी उसके बाद मैंने अपनी life फिर से बनाई है जो सब मैंने अप खड़ा किया है मैं इसे lose कर सकती हूँ मैं इस सब होने नहीं दे सकती यह कहती है कि यह inside job है इसी office में कोई है जो इस सब कर रहा है मिशल का एक जो employee होता है जो उसे बहुत पसंद करता है यह उसके पास जाती है यह technology वेगरा ही समालता है तो मिशल उसे कहती है कैसे बनाई कैसे गया है यह कहता है कि हमारे office में किसी का काम हो सकता है पर ऐसा compulsory नहीं है हमारे servers भी hack हुए थे यह बाहर के भी किसी का काम हो सकता है इसके बाद next day मिशल अपने ex-husband की girlfriend से मिलने के लिए जाती है उसे उसके कार के लिए स्वारी कहती है इसके बाद मिशल की घर पर एक Christmas party वो रखने वाली है इसलिए अपने husband के ex-girlfriend को भी बुला लेती है इसे यहाँ call आ जाता है और उसके son को अब बेटा होने वाला है delivery हो जाने के बाद अपने son के बेटे को देखती है तो ब्लैक होता है उसके son का friend भी हाए होता है जो भी ब्लैक होता है यह अपने son से disappointed हो कर पहर आ जाती है वो एक nurse होती है जिससे वो बात ही करने लग जाती है यह कहती ही कि मे और मेरी friend एक साथ ही pregnant थे मेरी friend का miss carriage हो गया था और मुझे बेटा हो गया मेरी friend बहुत ही कम में थी उसे मेरे बेटे को दूद पिलाना था तो मैंने उसे करने दिया इसका बात मुझे लगता है कि मेरा बेटा मेरी friend के साथ ही close है इसका बेटा है पर फिर भी यह ऐसा कैसा है यह उसे समझ में नहीं आता वो कभी भी अपने बेटे से सही से relationship नहीं बना पाई मिशेल रात में जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे police वगरा आये हुए होते है इसका neighbor नहीं इन police को बुलवाया होता है इसका neighbor जब बाहर घुम रहा था तो मिशेल के घर में कोई घुस रहा है यह उसने देखा था कि बीचे है भागा पर इसे वो पकड़ नहीं पाया इस वज़े से अब यहाँ पुलिस आई हुई है इसका neighbor मिशेल को घर तक छोड़ने के लिए आता है मिशेल को उसका neighbor अच्छा लगता है उसे ज़रा flirt करने लग जाती है नेक्स दिन मिशेल जब अपने ओफिस में आती है उसका शक इसके ओफिस में फोटोग्राफर जो है इस पर ही है यह अपने फ्रेंड से पुछती है क्या यह स्कींग करता है क्योंकि जिस ताइम रेपिस्ट उसके घर पर आया था तो उसने स्की मास्क ही पहना था यह फोटोग्राफर स्कींग करता है मिशेल फिर अपने दुसरे कोवर करके पास जाती है उसे कहती है क्या तुमें शुटिंग करना आता है इसे पता होता है यह उसे शुटिंग रेंज पर लेकर जाता है वहाँ जाकर मिशेल उसे कहती है कि मेरे पास तुमारे लिए एक जॉब है जो क्लीप आई थी यह हमारे सरवस से कहां से आई थी यह तुमें ढूंड़ना है इसके लिए बहुत सारे पैसे भी उसे देने वाली होती है मिशेल अपने नेबर से अट्रेक्टेड है उसे वाइव भी है वो रात में जाती है और वो एक क्रिसमस पार्टी अरेंज करने वाली है तो इसके लिए उन दोनों को इन्वाइट करकर आती है जब इसकी पार्टी चलती है इसका हस्बन, नेबर, उसकी मदर और उसका बेटा यह सब वहाँ आये होए होते है जब इनर टेबल पर होते है तो मिशेल अपना पैर अपने नेबर को लगा रहे होती है उसे वो फ्लट कर रहे होती है अब इमें दिखता है कि मिशेल की मदर अनॉस्मेंट करने लग जाती है वह कह रहे होती है कि अब वो शादी करने वाली है मिशेल इस पर बहुत इचिर जाती है यहाँ वो ज़रा तमाशा खड़ा करती थी है डिनर खतम हो जाने के बाद अपने नेवर के साथ यह बेटी हुए होती है इसके फादर ने क्या इंसिडंट किया था इसके बारे में उसे स्टोरी सुनाती है यह यह थी कि उसके फादर एक रिलिजिस आदमी थे सब बच्चे जब स्कूल में जाते थे उसे पहले उनके माथे पर एक क्रॉस बनाते थे नेवर्स को एब बाद पसंद ने आई उनका दिमाग खराब हो गया इन्होंने एक मिशे डिली और सब नेवर्स को मार दिया जब वो घर आये तो मिशेल के साथ वो घर जनाने लग गये मिशेल भी छोड़ी थी तो उसने भी उन्हें हेल्प किया था इसके बाद मिशेल की पूरी लाइफ चेंज हो गई थी मिशेल भी एक साइकोपैथ है इससा सब को लगने लग गया था जनरलिस्ट हमेशा उसकी लाइफ पर ध्यान रखते थे बजबन से लेकर आज तक वो इस बाद से पुरी तरह से उभर ही नहीं पाई है यह बाद ही कर रहे होते है तभी इसके मदर कोलापस हो जाती है मिशेल की मदर को स्ट्रोक आया हुआ होते है और यह कॉमा में चली गई होती है मिशेल को सपोर्ट करने के लिए उसकी फ्रेंड उसके पास ही सूती है नेज सुबा जब मिशेल उटती है तब उसकी फ्रेंड का हस्बन वह होता है मिशेल उसे कहती है कि हम जो सब कर रहे है यह हमें अब स्टॉप कर देना चाहिए हॉस्पिटल में अपनी मदर से वो मिलने के लिए आती है उसकी मदर उस पर नाराज थी तभी उसे स्ट्रोक आय गया और वो कॉमा में चली गई है यह अपनी मदर से कह रही होती है यह कैसा भी तुम एक्ट करो कुछ भी करो मैं तुमें कोई भी बोलने वाली नहीं पर सिर्फ मुझ पर नाराज मतो यह जब मिशल उसकी मदर से बात कर रही होती है तभी उसकी मदर अंस्टेबल होकर वही उसकी डेथ हो जाती है मिशल की मदर उसकी अस्तिया एक पार्क में डालना चाहती थी मिशल इस पार्क में अपने सन, अपने एक ससबन उसके फ्रेंड्स के साथ आ जाती है यहाँ पर विंसन और उसकी गर्फरिंड का अब जगड़ा हो जाता है मिशल विंसन पर चीर जाती है वो कहीं दिये कि हमेशा तुम्हें वो ऐसे करती रहेगी ये बेटा भी तुम्हारा नहीं है फिर भी तुम उसके साथ रह रहे हो इसके बेटों को ये सब बाते नहीं सुनने होथी उसका बेटा यहाँ से अब चला जाता है रात में Michelle का neighbor उसके पास आजाता है वो कहता है कि storm आने वाला है तो सब खिड़िया हमें बंद कर लिनी चाहिए जब उसे help कर रहा होता है तो जब दोनों एक दूसरे के पास आजाते है उसके neighbor को realize होता है कि गलत है और वहाँ से चला जाता है Michelle भी कुछ सोचते हुए में दिखती है इसके बाद Michelle जब अपने office में होती है तो अपने को worker का एक PC देखती है जिसको उसने कहा था कि ये वीडियो कहा से आई है इसका पता करने के लिए ये वही है ये उसे सफाई पोचती है ये कहता है कि ये intentional नहीं था मेरे एक friend ने ये देख लिया और उसने send कर दिया था Michelle पुछती है तुमने बना है क्यों था ये कहता है कि real life crime के photos से ये game बनाने की idea पहले थी Michelle के father के case के वज़े से इसने ये video बनाया था Michelle फिर उसे उसकी pen उतानने के लिए कहती है ये यहाँ पहचान जाती है कि उसे ढूंड रही है ये वो नहीं है रात में Michelle जब घर पर आती है तो उसके घर में कोई छुपा होता है वो सब फिर से हमला कर देता है इस पार उसका मास निकाल लेती है ये देखती है तो इसका neighbor ही है घर से निकल जाने के लिए उससे कहती है नेक्स दिन इसका neighbor जब काम पर जा रहा होता है तभी इससे वो देखती है और कुछी बोलती नहीं Michelle अपने father से नहीं मिलना चाती थी अब उसने अपना mind change कर लिया है जिस दिन पर revisit schedule होती है उस दिन वो वहाँ पहुच जाती है इस jail का jailer उसके बास आता है उससे कहता है तुम्हेरे father ने suicide कर लिया Michelle फादर से मिलना चाती थी जब फादर कोई पता चला तो उसे उसे Michelle से नहीं मिलना चाती है उसके फादर बहुत guilty महसुस करते थे क्योंकि crime में Michelle को भी उन्होंने सामिल कर लिया था उसके फादर ने तभी suicide कर ली Michelle जेल से घर वापस आ रहे होती है तभी इसका accident हो जाता है वो अपने friend को call लगा थी है पर एक call voicemail पर चला जाता है डायर्टली उसके neighbor को ही call लगा देती है उसका neighbor उसे help करने के लिए आ जाता है यह injured हो चुकी होती है तभी इसे मलमपटी भी वो कर देता है Michelle इसे पुछती है कि तुमने क्यों किया था उसका neighbor खेता है कि यह necessary था इसके बाद Michelle अपने mother के boyfriend के पास आ दिये वो as a revenge उसकी mother के साथ था इसके बाद हम देखते हैं कि Michelle उसके friend के husband के साथ होती है यह अपने friend के husband को कहती है कि यह last बार है हम एक साथ रहेंगे इनका जौफेर है यहने end कर देना है जब Michelle घर पर आती है तो उसका son घर पर आ चुका होता है उसे बोचते हैं कि तुम यहां क्यों आय हो इसने उसका job छोड़ दिया होता है इसकी car बन पड़ गई थी इसे job करने के लिए एक गंड़ा travel करना पड़ता है यह effort इसके लिए जादा हो जाते है इसलिए job छोड़ देता है इसी वज़ए से इसकी girlfriend से भी इसकी fight हो चुकी थी अपने बेटे को लेकर वो यहां आया हुआ होता है विंसन की girlfriend भी यहां पहुच जाती है यह दोनों fight करते है पर मिशल उसे कही दिये कि उसे अपने बच्चे को लेकर जाने दो इसके बाद विंसन और मिशल दोनों सुपर मार्केट में को शॉपिंग कर रहे होते है तब ही वहाँ neighbor भी उसे दिखता है neighbor इनसे कहता है कि मेरी wife बाहर गई है तुम अगर चाहो तो मझे dinner के लिए join कर सकते हो विंसन दिनर करने के बाद वही सो जाता है मिशल अपने neighbor से बात करने लग जाती है मिशल कहती है कि तुम्हारे floors बहुत ही warm है neighbor कहता है कि basement में मैंने hitting system लगाया है तोनों जब नीचे आ जाते है तो मिशल अपने आपको अपने neighbor को सोब देती है neighbor कहता है कि ऐसे में तुमसे intimate नहीं हो पाऊंगा ये फिर उसे मारने लग जाती है और इसके बाद ये दूर इंटिमेट हो जाते है इसका neighbor एक psychopath है और इसकी अजीव से fantasies है नेक्स दिन मिशल जॉप पर होती है तो उसकी friend उसे कहती है कि मेरे husband का कहीं चक्कर चल रहा है मिशल की friend को पता नहीं होता कि मिशल की साथ उसका husband सो रहा है अब हमें दिखता है कि मिशल का game complete हो चुका है इसके लिए वो पार्टी कर रहे होते है इस पार्टी में हमने friend को कह देती है कि वो मैं ही थी जिसके साथ तुम्हारे husband का अफेज चल रहा था मिशल का husband भी इस पार्टी में आया होता है मिशल के husband को भी game industry में घुसना होता है तो अपने coworker के साथ मिशल उसे introduce करा देती है इसके बाद अपने neighbor को कहती है मुझे तुम घर छोड़ दो अपने बेटे को कुछ कह कर जाती है यह दोनों जब कार में होते है तो मिशल अपने neighbor से कहती है कि मैं तुम्हें ऐसे जाना ने दे सकती है तुमने मेरे साथ जो किया है यह किसी और के साथ भी किया होगा और future में भी तुम यह कर सकते हो तुम्हारी wife भी है यह बहुत ही dangerous है यह neighbor फिर चेट जाता है मिशल जब घर पर आती है तो उसके पीछे आ जाता है इसने माक्स पहना होता है और मिशल को फिर से जबर्दस्ति करने लग जाता है यहाँ पर विंसेंट अल्रेड होता है विंसेंट एक बड़ी सी चीज लेता है और neighbor के सर में डाल देता है यह neighbor यही मर जाता है पुलिस officer से आते है कुछ normal से question पुछते है और मिशल पर कुछ शक भी नहीं करने वाला मिशल की neighbor की wife अब घर छोड़ कर वहाँ से जा रही होती है यह उसे sorry कहती है यह कहती है कि मेरा husband सबको अच्छा लगता था पर उसमें भी कुछ बुराईया थी इसकी neighbor जा रही होती है तो उसे यह भी लगता है कि मिशल भी अब यहाँ से चली जाएगी तो मिशल की थी है कि मैं कहीं नहीं जाने वाली थोड़ी दिर में मिशल का बेटा भी वहाता है अपने बेटे को उसने अच्छी सी कार एक पाइक करकर दी है मिशल जब अपने मदर के cemetery में आती है तो उसकी friend भी वहा होती है इसकी friend उसे कहती है कि मेरे husband को मैंने निकाल दिया है यह अब घर में अकेली नहीं रहना जाती तो मिशल के साथ कुछ दिन आकर रहना चाती है इसकी friend उस पर अब नाराज नहीं है इनकी friendship जैसी थी विसे फिर से continue हो जाती है अब मैं आपको मिशल के बारे में बताता हूँ है मुवे में जब लगता है कि मिशल अब ये करेगी वो करेगी इस तरह से वो react कर सकती है पर कभी भी वो उसी तरीके से react नहीं करती ये हमेशा काल्म होती है अपना जो work है अपना जो routine है ये कभी भी वो disturb नहीं होने देना चाती साथ जो incident हुआ है इसे वो affected होती है पर इस चीज से उसे वो define नहीं करने देती इसके फादर के साथ मिलकर इसने अपना घर जलाया था तब है छोटी थी तब उसे समझ में नहीं आ रहा था वहावार वो खुद victim बन चुकी थी इसके बाद उसके life change हो गई थी उसे हमेशा surveillance में ही जीना पड़ा था इस बार वो फिर से वैसा होने नहीं दे सकती है वो इस बार victim है पर वो ऐसा जताना नहीं चाहती है उसका शक उसके neighbor बजाता है तो deliberately उससे वो flood करने लग जाती है जब वो party में थी तो अपने son को पहले ही घर जाने के लिए उसने बोल दिया था उसका a plan था कि अपने neighbor को भड़काएगी और जब वो घर आएगा तो उसका son उसे मार सकता है Michelle का son Vincent कभी भी कोई भी responsibility नहीं लेता था उसके पास थोड़ा सा वे confidence नहीं था उसने अपनी son की responsibility ली थी क्योंकि life में कुछ अच्छा सा नहीं कर पाया है उसे लगता है यह मैं अच्छा एक father बन सकता हूँ उसके son का confidence boost करने के लिए भी उसने अपने son को इसमें involved किया था Michelle कोई भी impulse decision लेकर अपनी life को बरबात करने वाली नहीं थी वो gun ले सकती थी और अपने neighbor को मार दे सकती थी पर इसके बाद इसको ही भुगदना पड़ता यह already इस experience से जा चुकी है अब इस smartly काम लेती है यह अपने neighbor से बदला भी ले लेती है और अपने son को जो confidence चाहिए था वो भी हो दे देती है इसका husband writer था इसके books नहीं चल रही थी gaming industry में भी इसने उसे entry दे दी इसके friend का husband cheating करने वालों में से ही था उसके friend के साथ यह नहीं होना चाहिए इसलिए अपने friend को उसने बदा दिया उसके साथ सब कुछ गलत हो जाने के बाद भी उसे जो जैसे चाहिए था उसने पा लिया है यह बहुत ही controversial movie थी जो इस movie के बारे में कुछ अपने personal opinion ने देना चाहता अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie साथ तब तकिल थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये